नमस्कार, मेरा नाम Rajan Singh mukut है। दोस्तों, पवन सिंह और khesari lal yadav का गाना ट्रेंडिंग सेक्शन में आता है। ये बहुत अच्छी बात है कि भोजपुरी का गाना ट्रेंडिंग सेक्शन में आया, लेकिन ये बहुत ही शर्म की बात है कि आप इतने नीचे गिर सकते हैं एक गाने को ट्रेंडिंग में लाने के लिए। अब आप देख सकते हैं कि मिया खलीफा और सनी लियोन जैसी सुपरस्टार भी बहुत सारे लोगों से आगे हैं, लेकिन वैसे आगे उन लोगों को ही मुबारक हो। ये बातें हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि khesari lal yadav ने कुछ इस प्रकार से ही काम किया है और ये बातें ज़रूरी है सामने आना, क्योंकि khesari lal yadav ने एक के साथ नहीं करोड़ों लोगों के साथ धोखा किया है और ये धोखा सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए khesari lal yadav ने किया है। और वीडियो शुरू करने से पहले एक बात हम कह देना चाहते हैं कि अगर इस वीडियो को कोई भी ऐसा khesari lal yadav का यूट्यूबर है, कोई भी तथाकथित ज्ञानी है जो मेरी इस वीडियो को झूठ साबित कर दे, तो अगली बार से मैं कभी भी khesari lal yadav का अपने वीडियो में नाम नहीं लूँगा। तो इत्मीनान से इस वीडियो को पूरा देखिएगा।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
दोस्तों, जब गाना आने वाला था तेरे मेरे दरमियाँ, तो khesari lal yadav के टीम ने एक बहुत ही तगड़ा प्लान बनाया। प्लानिंग में ये था कि चलिए अब पूरे बिहार के जनता को बेवकूफ़ बनाया जाए। प्लानिंग नंबर वन, गाना का डेट चेंज करना। भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में आपने देखा होगा कि आपके एक शहर में एक हॉल में khesari lal yadav का फिल्म लगता है तो एक हॉल में पवन सिंह का फिल्म लगता है। ये बहुत आम चीज़ है और गाना भी एक टाइम पर रिलीज हुई है। लेकिन khesari lal yadav को इस बार बड़ा धमाका करना था और कंट्रोवर्सी करने की शुरुआत khesari lal yadav ने इस बात से की कि अगर मेरे बड़े भैया का गाना 6 तारीख को आ रहा है तो मेरा अगले दिन 7 तारीख को आएगा। क्या ज़रूरत थी इसकी? ज़रूरत थी क्योंकि इससे कंट्रोवर्सी होगा और कंट्रोवर्सी होगा तो गाना खूब चलेगा।
जनता को आप मूर्ख समझना बंद कर दीजिए।
khesari lal yadav ने तेरे मेरे दरमियाँ गाने को वायरल कराने के लिए अपना पुराना चाल चला। पुराना चाल था सिंपैथी लेना। khesari lal yadav पवन सिंह के लिए लाइव आ जाते हैं और अपने पूरे बातों को कहते हैं कि मेरे बड़े भैया गाना आ रहा है, हम चाहते हैं कि हम अपने गाने को एक दिन बदल लेते हैं, मेरे बड़े भैया का ही गाना उस दिन चले। khesari lal yadav इसके बदले पवन सिंह को एक बात का सजेशन देते हैं कि आप मेरे गाने के लिए भी लाइव आइएगा अगले दिन, ताकि मेरा भी गाना खूब ज़्यादा चले। दोस्तों, देखने में बड़ा आसान है कि khesari lal yadav कितने अच्छे हैं कि ये पवन सिंह से दोस्ती करना चाहते हैं और चाहते हैं भोजपुरी को एक साथ लेके चलना। लेकिन यहाँ बात समझने वाली ये है कि khesari lal yadav की बातें बहुत अच्छी तरीके से पता थी कि अगर पवन सिंह लाइव आते हैं तो भी फ़ायदा, अगर पवन सिंह लाइव नहीं आते हैं तो भी फ़ायदा। इनके यूट्यूबर भी ये बातें बहुत अच्छे खासे तरीके से समझ सकते थे।
कि वो नहीं करते हैं किसी के गाने का सपोर्ट। नहीं आएंगे तो भी फंसेंगे और आते हैं तो।
दोस्तों, यहाँ समझने की कोशिश कीजिए, अगर उस दिन पवन सिंह लाइव आ जाते हैं तो इससे फ़ायदा बहुत तगड़ा khesari lal yadav का होता। सारे पवन सिंह के फैंस जो हैं वो khesari lal yadav का गाना को सुनते और गाना आराम से ट्रेंडिंग में चला जाता बिना ज़्यादा पापड़ बेले।
नहीं।
दोस्तों, प्लान बी काम कर गया और पवन सिंह के लाइव ना आने से लोगों को ऐसा लगा बेचारे खेसारी, और कुछ इस तरीके का नतीजा हुआ।
मर जाए तो सड़ने को ज़मीं चाहता है, आदमी चूतिया है।
आप यहाँ पे देख सकते हैं कि किस तरीके से लोगों ने रात भर दिन भर जग के कमेंट किया ताकि khesari lal yadav के वीडियो का एंगेजमेंट बढ़े और वो गाना ट्रेंडिंग में जा सके। और इस तरीके से khesari lal yadav का गाना आया दो नंबर पे ट्रेंडिंग में कैरी मिनाटी को नीचे करके। ये वही कैरी मिनाटी हैं जिनका सपना है बॉलीवुड में आने का, और khesari lal yadav एक ऐसे सुपरस्टार हैं जो बॉलीवुड के टक्कर के सुपरस्टार हैं। सलमान खान, गोविंदा जैसे सुपरस्टार से इनकी बहुत अच्छी बॉन्डिंग है। फिर भी कैरी मिनाटी को भोजपुरी के कुछ सो कॉल्ड यूट्यूबर कम दलाल ज़्यादा लोगों ने भोजपुरी का बाप बना दिया कैरी मिनाटी को, और भतार तो ये लोग खुद हैं ही।
बता khesari lal yadav.
अब सवाल ये कि आखिर khesari lal yadav को ज़रूरत क्यों आन पड़ी इतना ज़्यादा गेम प्लान करने का। तो हम आपको बता दें, khesari lal yadav प्रीवियस में बहुत बार फ्लॉप हो चुके हैं और उनका एक गाने को वन मिलियन व्यूज पहुंचाने में दो से तीन दिन का समय लग जाता था। अगर लोगों को बेवकूफ़ और उल्लू नहीं बनाते तो इनका हाल धीरे धीरे करके राधेश्याम रसिया जैसे हो जाता। लेकिन राधेश्याम रसिया के पास मैनेजर नहीं था, khesari lal yadav के पास बहुत तगड़ा वाला मैनेजर है।
अबे साले।
khesari lal yadav का गाना तेरे मेरे दरमियान बहुत अच्छा गाना था। सबने khesari lal yadav का सपोर्ट किया और बताया कि khesari lal yadav का गाना बहुत अच्छा था। पब्लिक ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया, लेकिन इस प्यार का इतना गलत इस्तेमाल जिस दिन जनता जागी ना khesari lal yadav ज़रूर आपको माफ़ नहीं करेगी। कब तक भाई, कब तक लोग बेवकूफ़ बनते रहेंगे? कब तक अपने काम धंधे को छोड़ के लोग khesari lal yadav और पवन सिंह करते रहेंगे? एक मिनट के लिए मान लेते हैं कि यूट्यूबर्स का तो इनसे फ़ायदा है, पैसे कमाते हैं, लाभान्वित होते हैं उनसे, आपका क्या फ़ायदा है इसमें? आप ज़रा सोच के बताइए कि अगर khesari lal yadav का गाना ट्रेंडिंग में चला जाता है या फिर पवन सिंह का गाना ट्रेंडिंग में चला जाता है तो क्या ही मिल गया आपको? यूट्यूबर्स को तो दाब के पैसा मिला, वो तो एक दिन में दस दस पंद्रह पंद्रह वीडियो बनाते हैं, सब पे व्यू जाता है, पैसा मिलता है। आपको क्या मिला? यहाँ पे जितने लोग मोबाइल चलाने वाले हैं ना, वो अपने घर के टेंशन के वजह से, अपने टेंशन के वजह से वैसे ही दिन भर परेशान रहते हैं। जब यूट्यूब पे आते हैं तो चाहते हैं कि चलिए अब कुछ ऐसा फ्रेश वाला चीज़ देखा जाए जिससे एकदम दिमाग खुल जाए। और यहाँ भी आते हैं तो आप जाति के चक्कर में पड़ जाते हैं, तो आप किसी को नीचा दिखाने के चक्कर में पड़ जाते हैं। एक होता आपके पारिवारिक टेंशन, अपना टेंशन है, उसके बाद से आप इस टेंशन में पड़ जाते हैं। भाई जीते कैसे हो यार?
इतने गांड फटी के हैं ये बड़वे।
khesari lal yadav के फैंस का ये भी दावा रहता है और कुछ चमचों का ये भी दावा रहता है कि khesari lal yadav जो हैं उनका सपोर्ट भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में कोई नहीं करता है। आप जरा सोच के बताइए, khesari lal yadav को किसी का ज़मीन का झगड़ा है, सपोर्ट किस लिए नहीं करता है वो हम आपको बताते हैं। khesari lal yadav को भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में लाने वाले शख्स का नाम है राजकुमार आर पांडे, जो बहुत अच्छा मेहनत करके khesari lal yadav का फिल्म चलाए थे।
राजकुमार पांडे जी, जिन्होंने इतनी बड़ी हिट मेरे लिए दिया, इन्होंने नागिन फिल्म। दिनेश भैया, उस पिता को पैर छू रहा हूं।
लूट लिया जा भाई आपने।
khesari lal yadav ने उनको भी लात मार दिया। और ऐसे ऐसे तमाम केस सामने आए हैं जिसमें khesari lal yadav ने अपने बड़ों का फ़ायदा उठा के और उनको लास्ट टाइम चलता कर दिया। अब उनके साथ जनता का सपोर्ट है, जनता नहीं कह सकते हैं, कुछ ऐसे लोगों का, कुछ ऐसे समुदाय का सपोर्ट है जिसका गलत फ़ायदा बार बार khesari lal yadav उठा रहे हैं। और ये जनता जब तक बेवकूफ़ है तभी तक आप बेवकूफ़ बना सकते हैं, क्योंकि आप तो कोई नेता है नहीं कि आपको लोग वोट दे के जिताएगा तो आप क्षेत्र का विकास कीजिएगा। किसी दिन तो समझ में आएगा कि अरे भाई क्या ही फ़ायदा है इसमें पढ़ने का। हम यूट्यूब पे आते हैं अपने मन को फ्रेश करने, अपने इंटरटेनमेंट को देखने के लिए।
नहीं।
दोस्तों एक छोटा सा निवेदन आपसे करना चाहेंगे कि आप इस वीडियो को खूब ज़्यादा शेयर कीजिए, इसलिए नहीं कि मैंने इसमें khesari lal yadav के बारे में कुछ फैक्ट बातें बताई हैं। इस वीडियो में ऐसी सारी बातें हैं जो सुपरस्टार करने के बारे में सोच रहे होंगे वो अब ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि जनता जागरूक होगी। आज हम Rajan Singh mukut video बना रहे हैं, कल मेरे जैसा पांच आदमी और आएगा जो आप जैसे सुपरस्टार जो गलत काम कर रहे हैं उनको एक्सपोज करेगा। हर कोई दलाल नहीं हो सकता मेरे भाई। किसी दिन तो लोग आएंगे, भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में ऐसे लोग आएंगे जो फैक्ट पे बात करेंगे। आज हम एक हैं, कल परसों महीना दिन बाद, साल भर बाद दस बीस पचास और आएंगे और सबको एक्सपोज करना शुरू कर देंगे और फिर इन चमचों का काम खत्म हो जाएगा। तो आपसे एक छोटा सा निवेदन है कि इस वीडियो को खूब ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि लोगों को सही इन्फॉर्मेशन मिले, ट्रेंडिंग के पीछे का सच पता चले कि कैसे एक सुपरस्टार ने अपने फ़ायदे के लिए करोड़ों लोगों को मूर्ख बनाया और कैसे ऊपर आने के लिए सारा दाव आजमा दिया। अब अगला वीडियो, उसका अगला वीडियो करके दिखाइए, ट्रेंडिंग में लेके आइए, ऊपर लेके आइए, एक घंटा में दस लाख व्यूज़, तब ना समझ में आएगा। तो आप सिंपैथी लेके आगे बढ़ना चाहते हैं। खैर ज़्यादा इसमें वीडियो में हम नहीं बोलेंगे, जितना बात बताना था वो हम आपको बता दिए, जो कि फैक्चुअल बातें थी। अब हम जो भी बोलेंगे वो मेरा ओपिनियन होगा, मेरा राय होगा, इसलिए हम अपनी बात को यहीं ख़त्म करना चाहते हैं। और हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।